यार भी खुद जाना पड़ता है, यहाँ आके मसालइ भी खुलाना पड़ते हैं, यहाँ जब मैं पहली बार आया था, मेरे भाईव, तो मुझे पता नहीं था, हल्दी क्या रेट है, मिर्ची क्या रेट है, धनिया के रहे, कुछ भी मालूम नहीं, आज बो दिन है मेरे कि मैं पूरी बाराग का खाना बना सकता हूं यह साओधी यह रोड़ी साओधी समझ भी नहीं आती आदमी का क्या हाल कर दिया मेरा देखो यह बगल फटी हुई है यह पजामा फटा हुआ है कोई नहीं है गाओ में जब था मेरे भाईयो जब मैं गाओ में रहता था जब मैं गाओ में खा तो अगर कहीं से सिलाई अगर निकल गई एक कोने से सिलाई निकल गई तो वो कपड़ा कभी दुबारा पैना नहीं था मैंने घर के अंदर चाचा आज यह साओधी बो दिन है महीने का 40,000 कमा घर में बाघ का खाता था मा का खाता था सब को लूट के खाया है सब को बेस के खाया आज आज मैं खुच 40,000 कमाता हूं इस बगल फटी हुई है इस पैजागा हुआ होआ है एससे नीचक नेकर है उसमें 6 नगर आप देख लेंगे तो चाचा यह बोलें गैं फ़कीर तू पांच रियाल का दही खरीद के लेके आता है तू पांच रियाल का दही खरीद के लिरके आता है मगर अपने तन पे पहलने वाला कपड़ा कभी नहीं लेके आता है नेकर में एक अजार छेन है बन्याइन में एक अजार छेन है बगल भटी हुई है अंग्रेजी माहुल म और घर पे जब मेरे भाईयों अगर प्रेस लगी हुई नहीं मिलती थी तो समझ लो पूरा खाणदान सर्क पर उठा लिया मेरे कपड़ों प्रेस नहीं करी मेरा कपड़ा सही से नहीं धोया इदर से कालर गंदा है इदर से यह चीज गंदी है यह किसने यह कव्वे पे सुख गया कपड़ा उठाके नहीं लाया इसके कव्वे नहग दिया एक हजार सुना दिंघर वालों को और आज यह 40,000 कमाने के बाद मेरे भाई यह बगल भी फटी हुई यह नेकर भी फटा हुआ है पैजामा भी फटा हुआ है क्या क्या है यह सवदी सुख गया हुआ है यह नहीं लेट करके लाके दे दिया और यहाँ चाबल नहीं खाना है चाबल भर फुराना रखा हुआ है मां गई दूसरा चाबल लाके पका के दे दिया और आज और नीचे जो वो सब्सक्राइब का बटन है न उसको हिट करो